दोस्तों, अगर आप भी यूज करते हो moto g04 का फ़ोन तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त होने वाली है। आपके फ़ोन में जितने भी हिडन फीचर हैं उन सारे हिडन फीचरों को आपको लाइव प्रूफ दिखाने वाले हैं। आप इनको ऑन करके अपने फ़ोन को काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव बना सकते हैं। तो काफ़ी ज़बरदस्त फीचर हैं दोस्तों आपके फ़ोन में दिए हुए हैं। तो चलिए आपको दिखाते हैं कौन से फीचर हैं। सबसे पहले फ़ोन की सेटिंग में आते हैं। यहाँ पर पर्सनलाइज का ऑप्शन है, पर्सनलाइज पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप जो वॉलपेपर चेंज कर सकते हैं, थीम पर क्लिक करके आप थीम चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं थीम वगैरह आप चेंज कर सकते हैं। इसके बाद फ़ॉन्ट स्टाइल चेंज करना है, फ़ॉन्ट पे क्लिक करके आप फ़ॉन्ट स्टाइल भी यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। जिस पर क्लिक कर देंगे उसी स्टाइल में आपका फ़ॉन्ट हो जाएगा। और इसके बाद यहाँ पे लेफ्ट साइड कलर है, कलर पर क्लिक करके आप कलर चेंज कर सकते हैं यहाँ पे नोटिफिकेशन पैनल वगैरह का। और नीचे आते हैं यहाँ पे थीम का जो यानी एप्लीकेशन का कलर है, इसका भी आप इसको ऑन करके चेंज कर सकते हैं, नीचे सेव कर देंगे। ओके, और यहाँ पे इसके बाद बैक आते हैं दोस्तों, यहाँ पे और जो बैक आ जाते हैं एक बार, और एक ऑप्शन आपको मिलता है नोटिफिकेशन नाम से, आप इस पर क्लिक करिए। एक ऑप्शन ऊपर नोटिफिकेशन हिस्ट्री, आप इस पर क्लिक करते हैं, इस ऑप्शन को ज़रूर ऑन कर दीजिए ताकि कोई भी नोटिफिकेशन में मैसेज आएगा अगर आप उसको यहाँ से डिलीट कर देते हैं तब भी आप नोटिफिकेशन हिस्ट्री में आके पढ़ पाएंगे। ओके, इसके बाद आप बैक आ जाइए। बैक आने के बाद यहाँ पे नीचे देख पाएंगे जेस्टर के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, इसमें बहुत से फीचर हैं। सबसे ऊपर नेविगेशन मोड है, आप इस पर क्लिक करते हैं, तीनों नीचे बटन दिखाई दे रही हैं। आप यहाँ पे जेस्टर नेविगेशन पे क्लिक कर देंगे, तीनों नीचे के बटन हाइड हो जाएंगी और आपके फ़ोन में साइड बैक बटन लग जाएगा। इसके बाद यहाँ पे साइड बार है, साइड बार पे क्लिक करेंगे, इसको ऑन कर देंगे। जहाँ पे ऑन किए हैं वहीं पे राइट साइड एक साइड बार मिलता है, वहीं से हम स्लाइड करते हैं तो कभी भी स्लाइड करेंगे इस इस तरह के सारे एप्लीकेशन दिखाई देंगे। वन क्लिक करके यहाँ पे मिनी स्क्रीन में कोई भी एप्लीकेशन ओपन कर पाएंगे। ओके, इसके बाद बैक आते हैं, यहाँ पे एक ऑप्शन आप लोगों को मिलता है स्वाइप टू स्प्लिट का, इसको ऑन कर देंगे तो जिस तरीके से इमेज में दिखा रहा है इस तरीके से आप इमेज में स्लाइड करेंगे तो इस तरीके से स्लाइड करेंगे दोस्तों, एक बार राइट करके फिर लेफ्ट कर देंगे तो स्प्लिट स्क्रीन ओपन हो जाएगा। थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट है, थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट को ऑन कर देंगे तो स्क्रीन पे थ्री फिंगर कहीं पे टच किए रहेंगे, स्क्रीनशॉट कैप्चर हो जाएगा। इसके बाद बैक आते हैं, एक ऑप्शन आपको मिलता है डबल प्रेस पावर की, इसको अगर आप ऑन कर देते हैं, यहाँ पे कैमरा सेट कर देते हैं तो डबल प्रेस करेंगे कैमरा ओपन हो जाएगा। पावर बटन, पावर बटन यानी डबल क्लिक करेंगे कैमरा ओपन हो जाएगा। इसके बाद press and hold power button, इस पर यहाँ पे लॉन्च गूगल असिस्टेंट है, पावर मेनू चूज कर लेंगे। पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करेंगे तो हमको स्विच ऑफ या रिस्टार्ट करने का ऑप्शन मिलेगा। इसके बाद है मीडिया कंट्रोल, इसको ऑन कर देते हैं तो जब स्क्रीन ऑफ रहेगी और गाना बज रहा होगा आप वॉल्यूम डाउन और वॉल्यूम अप बटन से गाना को चेंज कर पाएंगे। इसके बाद क्विक लॉन्च है, क्विक लॉन्च पे क्लिक करते हैं और इसको ऑन कर देते हैं। आप अपने फ़ोन के पीछे दो बार टैप करेंगे, दो बार क्लिक करेंगे, स्क्रीनशॉट कैप्चर हो जाता है। इसके बाद बैक आते हैं, एक ऑप्शन आपको मिलता है क्विक कैप्चर नाम से, क्विक कैप्चर के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, इसको ऑन कर देंगे तो दो बार फ़ोन इस तरीके से जैसा इमेज में दिखा रहा है इस तरीके से स्लाइड करेंगे तो आपका कैमरा ओपन हो जाता है। इसके बाद हम बैक आते हैं, बैक आने के बाद यहाँ पे आपको एक और फीचर मिलता है फास्ट टॉर्च का। आप फास्ट टॉर्च ऑन कर देते हैं तो अपने फ़ोन को इस तरीके से हिलाएंगे तो आपका कैमरा जो फ्लैश लाइट ऑन हो जाएगी, दोबारा हिलाएंगे तो फ्लैश लाइट ऑटोमेटिक ऑफ हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पे लिफ्ट टू अनलॉक है, इसको ऑन कर देंगे तो फेस लॉक लगा रहेगा, तो आप अपने फ़ोन को चेहरे के सामने लाएंगे ऑटोमेटिक अनलॉक हो जाएगा। इसके बाद है फ्लिप टू साइलेंस, इसको ऑन कर देते हैं तो कोई भी इनकमिंग कॉल आ रही है आप अपने फ़ोन को अपने हाथ में लेंगे तुरंत आपकी कॉल जो इनकमिंग कॉल साइलेंस हो जाएगी। बैक आ जाते हैं। इसके बाद यहाँ पे ये सारे दोस्तों फीचर हैं और यहाँ पे एक फीचर और मिलता है, आप बैक आइए सबसे नीचे चले आइए थोड़ा, और एक ऑप्शन सबसे नीचे सिस्टम नाम से, सिस्टम के ऑप्शन पे क्लिक करिए और यहाँ पे सबसे नीचे परफॉर्मेंस है, आप परफॉर्मेंस पे क्लिक करेंगे। सबसे नीचे रैम बूस्ट है, रैम बूस्ट पे आप क्लिक करिए। रैम बूस्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख पाएंगे जितना जीबी रैम बढ़ाना उतना जीबी आप सेलेक्ट कर लीजिए। फ़ोन रिस्टार्ट का ऑप्शन मिलेगा, रिस्टार्ट पे क्लिक करेंगे फ़ोन स्विच ऑफ होकर ऑन हो जाएगा और आपके फ़ोन में रैम बढ़ जाएगा। तो ये सारे हिडन फीचर हैं दोस्तों। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें।